हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guru ji पे। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के 15 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे, इसलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे, देखिए जैसे कि यहाँ पर लिखा है दोस्तों ओम का संबंध लिखा हम लोगों का विद्युत प्रतिरोध, उसी प्रकार से न्यूटन का संबंध क्या होगा दोस्तों क्वेश्चन मार्क है। तो उस जगह पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा यही बात आपको बताना है। और भी प्रश्न देखिए कहा जा रहा है कि घड़ी में 2 बजकर यानी कि 2:30 लिखा है, तो 2:30 बजने पर घड़ी की हम लोगों का सुइयों द्वारा कितना अधिक कोण बनेगा, और नीचे चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। और भी प्रश्न है दोस्तों, ये देखिए कहा जा रहा है कि श्रृंखला को पूरा करें, एक सीरीज है और आगे में जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है उस जगह पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो इसी तरीके के प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे। अलग अलग चैप्टर से इस video में प्रश्न को शामिल किया है। टोटल 15 प्रश्न जो कई बार एग्जाम में रिपीट कर चुका है। और ये पार्ट नंबर दोस्तों हम लोगों का रीजनिंग का 549 है, जिससे इससे पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके वहाँ पर प्लेलिस्ट बना है, वहाँ पर सारे पार्ट आपको सीरियली ढंग से मिल जाएंगे। बिल्कुल आपको शॉर्ट तरीका बताएंगे दोस्तों। TCS और भी अलग अलग एजेंसी जो अभी कंडक्ट करा रही है प्रीवियस में इसी तरीके के पैटर्न को फॉलो किए हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से क्या करा और कैसे करेंगे। इनमें से आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो SSC के एस्पिरेंट हो, banking, railway, CGL, LP technician, UPSI, DFCCL, UP police, MTS, CHSL, CPO, SSC GD, CSF, UKPSC, DSSB, CTET, IB SSC, stenographer, DRDO। यदि आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस, दरोगा, navy, Agniveer, GD, bank PO, clerk, group D, NTPC, RPF, army, SSB, ITBP, CRPF, या आप किसी और भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये video सभी एग्जाम के लिए दोस्तों, जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से। और इन सभी क्वेश्चनों का PDF आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन दिया दोस्तों हम लोगों के सामने, कहा जा रहा है कि नीचे दिए गए अक्षरों के क्रम से लापता अक्षरों का चयन करें। तो देखिए यहाँ पर आपको बताते हैं दोस्तों, ये जो क्वेश्चन मार्क दिख रहा है उस जगह पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। सारे प्रश्न को आप अपने से ट्राई करते हुए चलेंगे दोस्तों, पेन पेपर लेके बैठेंगे और video को रोक के यानी पाउच करके अपने से ट्राई करेंगे और कमेंट करके बताएंगे कितने प्रश्न सही हो पाए हैं। तो देखिए हम आपको बताते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा है के, उसके बाद है दोस्तों हम लोगों के सामने एम, और फिर लिखा है जैसे आगे में दिया गया है पी, फिर है टी, और आगे जैसे देखिए के एम पी टी, आगे यहाँ पर कोमा यानी क्वेश्चन मार्क दिया है। ये देखिए लॉजिक को देखिएगा दोस्तों कि कैसे इस प्रश्न का आंसर होगा। के से यदि एम पे जाएंगे तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो उसने कितना वृद्धि किया है, तो के के बाद एल एम, तो यहाँ पर उसने प्लस क्या किया दोस्तों, 2 का वृद्धि किया है।
अच्छा हाँ, तो 2 का। उसी प्रकार से M से यदि P पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखा जाए 3 का वृद्धि क्या है। उसी प्रकार से इससे यदि इस पे जाएंगे तो उसने क्या किया है, 4 का वृद्धि क्या है। उसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो यहाँ पर क्या कर देंगे, 5 का वृद्धि कर देंगे। तो जैसे ही 5 का वृद्धि करेंगे तो T के बाद क्या हो जाएगा, U V W X Y, यानी इस जगह पर क्या आएगा दोस्तों, Y आएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इस टाइप के क्वेश्चन आए तो कैसे करेंगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर कहा जा रहा है कि विकल्पों का चयन करें जो प्रस्तुत चित्र में वर्गों की संख्या प्रतिनिधित्व करता है। यानी आपसे पूछा गया है कि इस आकृति में कितने वर्ग है, यानी यहाँ पर क्या पूछा है दोस्तों, वर्गों की संख्या, इस आकृति में टोटल कितना वर्ग है। तो देखिए आपको बताते हैं यहाँ पर टोटल इस आकृति में कितना वर्ग है। जैसे इस जगह से देखा जाए तो एक वर्ग हम लोगों के वर्ग में क्या होता है, सभी भुजा बराबर होना चाहिए। तो देखिए यहाँ से यहाँ पर लेंगे दोस्तों तो एक वर्ग हम लोगों का इस जगह पर बन जाएगा। ये देखिए ना, यहाँ से आप सबसे पहले यहाँ से ले लीजिए, यहाँ से जाएगा, फिर यहाँ से होगा, फिर इस प्रकार से, और फिर हम लोगों के सामने इधर से। तो इसी में देखा जाए दोस्तों एक यहाँ से इस प्रकार से किया है तो एक वर्ग इस, दो वर्ग ऊपर हो गया, दो वर्ग इधर, एक बड़ा वाला, तो 2 2 4 1 5 हो गया। <clears throat> और 5 के बाद देखा जाए दोस्तों एक वर्ग हम लोगों का और बनेगा, कहाँ पर बनेगा, ये देखिए यहाँ से यहाँ से जाएंगे और फिर हम लोगों के सामने इधर से और फिर इधर से, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 6 वर्ग हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यदि आप नहीं समझ पा रहे हैं तो एक बार अच्छे से देख लीजिए। देखिए आप सीधा सा कह सकते हैं कि सर वर्ग में सभी भुजा बराबर होता है, यहाँ से एक वर्ग हम लोगों के सामने आ रहा है। उसी प्रकार से जस्ट बगल में देखिए ना, यहाँ से जाएंगे तो एक वर्ग हम लोगों का इधर हो गया। उसी प्रकार से यहाँ से लेंगे तो इस प्रकार से तीसरा हो गया, और यहाँ से लेंगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, चौथा। और एक हम लोगों के सामने कौन सा हो जाएगा दोस्तों, इसको जो यहाँ से लेंगे ये बड़ा वाला क्या हो जाएगा हम लोगों के सामने, पांचवा हो जाएगा। तो 5 वर्ग तो ऐसे हो गया। 5 के बाद देखा जाए अब किस पे करेंगे, तो 5 के बाद ये देखिए एक वर्ग कहाँ बन रहा है, तो ये वाला वर्ग आप छोड़ रहे हैं, भूल जा रहे हैं लेने के लिए, यहाँ से ये देखिए इस प्रकार से जाएंगे और ये तो 5 के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, 6 वर्ग होगा। तो इस आकृति में टोटल कितने वर्ग है, 6 वर्ग है। अगला क्वेश्चन देखा जाए दोस्तों, बड़ा इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इस टाइप के क्वेश्चन करा कि घड़ी में कुछ भी दे देगा, कभी 10 12 कुछ भी करा कि 2:30, इसको क्या बोलेंगे, 2:30 को 2:30 बजने पर घड़ी की सुइयों द्वारा कितना अधिक कोण बनेगा। आपसे क्या पूछा जा रहा है, कोण। तो इस टाइप के क्वेश्चन करने का क्या तरीका है, ये देखिए एक ही फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर क्या दोस्तों, 60 गुना क्या कर देंगे दोस्तों h, तो 60 गुना h और माइनस क्या कर देना है दोस्तों 11 गुना m और बट्टे में क्या कर देना है दोस्तों 2 कर देना। बस यही एक फॉर्मूला लगाना है, जहां आप ये कह सकते हैं कि h का मतलब क्या होता है दोस्तों, घंटा होता है, और m का मतलब क्या होता है, मिनट होता है।
यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, मिनट हो जाएगा। तो अब देखिए जो जो दिया गया उसको बैठा दीजिए, आपका क्या निकल जाएगा, आंसर निकल जाएगा। देखिए यहाँ पर जैसे ही लिखेंगे 60 गुना एच, तो एच कितना हो जाएगा दोस्तों, 2 हो जाएगा। अब माइनस यहाँ पर हो जाएगा 11 गुना एम के जगह पर क्या ले लेंगे, तो 30 मिनट दिया है। अब बट्टे में क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोगों के सामने 2 हो जाएगा। तो इसी को एक स्टेप और आगे इस जगह पर कर देते हैं। देखिए तो जैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर माइनस में आपको नहीं लेना है, यानी कि जैसे यहाँ पर हो जाएगा गुना करेंगे ना तो गुना करेंगे तो हम लोगों के सामने हो जाएगा इधर 120 और माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, रुक जाइए इस जगह पर कर देते हैं। यहाँ पर हो जाएगा 120 और माइनस का माइनस हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर करेंगे तो 1 3 33, तो 330 हो जाएगा और बटा में क्या हो जाएगा दोस्तों, 2 हो जाएगा। तो इसी को जब घटा के लिखिएगा, यानी देखिए यहाँ पर क्या करना है, कौन कभी भी माइनस में नहीं, सब ऑप्शन को देख रहे हैं कि माइनस में नहीं है, तो इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तो इधर हो जाएगा हम लोगों का 0 का क्या हो जाएगा दोस्तों, इस साइड में आप 0 लिख सकते हैं। उसके बाद 3 में 2 जाएगा तो हम लोगों के सामने 1 होगा, ये देखिए ना 3 में 2 जाएगा और 3 में 1 जाएगा 210 होगा। तो 210 में आप 2 से भागा देंगे दोस्तों तो कितना हो जाएगा, 105 डिग्री हो जाएगा। इसको कटा देने के बाद आपका कितना आंसर हो जाएगा, 210 कट जाएगा 2 से, तो 105 डिग्री आएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। देख लीजिए हमने क्या किया कि इसको फॉर्मूला पे यही याद रखना है कि 60 गुना एच माइनस 11 एम बटे 2, जहां एच घंटा एम मिनट है। बस जो जो दिया है, जैसे 2 घंटा हुआ और एच क्या हो जाएगा दोस्तों, 30 ई मिनट हो जाएगा, तो एम के जगह 30 बैठा दिए। बस इसको क्या करना है, माइनस में नहीं लेना। देखिए ना 60 गुना 20 और 11 गुना 30 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 330 हो जाएगा। घटा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 210 आएगा। 210 में जैसे ही 2 से भागा देंगे 105 डिग्री आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हम लोगों के सामने, कहा जा रहा है कि उस विकल्प का चयन करें जो हम लोगों का क्या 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 कर रहा है दोस्तों, जो दर्शाया गया बिंदु रेखा को पारदर्शी कागज में प्रश्न चिन्ह को मोड़ने पर, यानी उसका सीधा सा सवाल है दोस्तों कि इसको मोड़ दीजिए, ये जो बीच में एक हम लोगों का है इसको मोड़ के और फिगर को कंप्लीट कर दीजिए। तो जैसे ही हम लोग मोड़ देंगे ना तो फिगर कैसा बन जाएगा दोस्तों, यहाँ पर इस प्रकार से एक बिंदु यहाँ पर हो जाएगा, एक बिंदु यहाँ पर हो जाएगा, फिर हम लोगों के सामने यहाँ पर हो जाएगा, फिर इस प्रकार से, और ये फिगर क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रकार से हम लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा, बाकी कोई नहीं होगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए सही होगा, क्योंकि बिंदु वाला कई बार इस प्रकार दिया है कि इसको मोड़ कर जब रखेंगे तो कैसा बनेगा। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। क्यों? क्योंकि जो जितना दूरी पर है उतने ही दूरी पर, जैसे मोड़ेंगे तो ये वाला फिगर यहाँ पर चल जाएगा क्योंकि ये खाली वाला भाग इधर आएगा, उसी प्रकार से इसको मोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये इधर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कीजिएगा ना तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा इस प्रश्न का आंसर। और जितने भी क्वेश्चन है सब आपके TCS pattern पर है जो प्रीवियस में पूछा गया है।
देखिए अगला क्वेश्चन दिया हम लोगों के सामने, कहा जा रहा है कि श्रृंखला को पूरा करें, एक सीरीज है और वहां पर देखिए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो चलिए दोस्तों ये देखिए बता देते हैं सबसे शॉर्ट और सबसे सरल। जैसे उसने यहाँ पर दिया है 109, फिर कोमा, उसके बाद लिखा है दोस्तों 190, फिर हम लोगों का कोमा, उसके बाद लिखा है 239, फिर हम लोगों के सामने 264 और आगे लिखा है दोस्तों 273 और आगे दिया गया है क्वेश्चन मार्क क्या आएगा। ये देखिए लॉजिक एकदम देखिए कितना किस तरीके से क्वेश्चन दिया। 109 से यदि आप जाएंगे 190 पर तो उसने कितना का वृद्धि किया है, यहाँ पर 81 का क्या किया है दोस्तों, वृद्धि किया है। उसी प्रकार से इस जगह पर जाएंगे तो हम लोगों के सामने कितना का वृद्धि किया है दोस्तों, उसने 49 का वृद्धि किया है। उसी प्रकार से आगे जैसे बढ़ेंगे दोस्तों तो उसने यहाँ पर क्या किया है, 25 का वृद्धि किया है। उसी प्रकार से आगे जैसे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर उसने क्या किया है, 27 का वृद्धि किया है। तो आगे चलेंगे तो हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर 27 के बाद यानी कि देखिए 9 का स्क्वायर, उसके बाद क्या हो जा रहा है दोस्तों, विषम संख्या का स्क्वायर 9 7 5, उसके बाद 3, 3 के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, इस जगह पर प्लस 1 हो जाएगा। तो 2 1 का स्क्वायर करेंगे तो हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, 274 आ जाएगा। यानी क्या आएगा, इस प्रश्न का आंसर थोड़ा इधर लिख देते हैं, वहां पर नहीं दिख रहा है, तो इस जगह पर करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 200 आपका 74 आएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा। थोड़ा सा यहाँ पर भी आपको समझना है कि क्या हुआ है। देखिए यहाँ पर लिख सकते हैं कि विषम संख्या, यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों, विषम संख्या का स्क्वायर हुआ है। विषम संख्या का क्या लिख देंगे, विषम संख्या का। कैसे, देखिए 81 तो आप जानते हैं कि 81 हम लोगों के सामने क्या है दोस्तों, 9 का स्क्वायर है। उसी प्रकार से 49 तो आप जानते हैं कि इस 7 का स्क्वायर है। फिर 25 हम लोग जानते हैं कि 5 का स्क्वायर है। 27 आप जान रहे हैं कि क्या है दोस्तों, यहाँ पर अगर अच्छा इस जगह पर कहीं गलती तो नहीं हो रहा, 5 का स्क्वायर के बाद अच्छा 3 का स्क्वायर होगा तो यहाँ पर 9 होगा। इस जगह पर क्या होगा दोस्तों, हम लोगों का गलती हुआ, यहाँ पर आपका क्या कर देंगे, 3 का स्क्वायर होगा ना, तो इस जगह पर आपको 9 करना होगा, तब जाके आपका पैटर्न क्या हो जाएगा, फॉलो करेगा। यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस 9 हो जाएगा। यानी कि 5 के बाद हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा 3 का स्क्वायर हो जाएगा इस जगह पर, और आगे जो आएगा तो हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, 1 का स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका प्रश्न क्या हो जाएगा, कंप्लीट होगा और अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ये वाला श्रृंखला कैसे हुआ, विषम संख्या का स्क्वायर यानी घटते क्रम में। तो इस तरीके से यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों, ये देखिए 1 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 5 7 9, इसी प्रकार से चला हुआ था। देखिए अगला प्रश्न दिया है दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग का सवाल, यानी सबसे शॉर्ट और सबसे सरल बताएंगे, देखते हैं आंसर हो जाएगा। ये देखिए जैसे इसका संबंध इस प्रकार से लिखा है तो उसी प्रकार से यहाँ पर दिया है दोस्तों इसका संबंध निकालना है। तो ये बीच वाला फिर काहे दिया है, तो बीच वाला को क्या करेंगे दोस्तों, चेक करबे नहीं करेंगे हम लोग, क्या करेंगे फर्स्ट और लास्ट, बस यही हम लोगों को निकालना रहेगा, क्योंकि आजकल इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं।
तो देखिए जैसे यहाँ पर कर देंगे ए, उसके बाद है दोस्तों डबल पी, तो यहाँ पर हो जाएगा डबल पी, फिर हम लोगों के सामने एल और यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों ई, तो इसका संबंध उसने लिखा है जेड, उसके बाद हो जाएगा के, फिर हो जाएगा के, उसके बाद लिखा है ओ और क्या लिखा है दोस्तों भी। अब सीधा सा हम लोगों को जिसका निकालना उस पर चल जाएंगे, पी, उसके बाद हो जाएगा ई, उसके बाद ए, आर और क्या लिखा है दोस्तों एस लिखा है। ये देखिए एकदम लॉजिक किस तरीके से दिया है उसने, क्या किया दोस्तों यहाँ पर भी लिख देते हैं कि लॉजिक क्या चला हम लोगों के सामने, विपरीत क्रम। कौन सा लॉजिक चलेगा तो विपरीत क्रम का। तो ये देखिए यहाँ पर जैसे विपरीत करेंगे तो ए का विपरीत क्रम जेड हो जाएगा, पी का विपरीत क्रम के हो जाएगा, इसका भी पी का के, एल का क्या हो जाएगा दोस्तों ओ, ई का भी। तो उसी प्रकार से यहाँ पर इन सभी का क्या कर देंगे दोस्तों विपरीत क्रम कर देंगे। तो जैसे ही विपरीत क्रम करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, पी का विपरीत क्रम यहाँ पर दिया गया, क्वेश्चन में दिया, देखिए ना के, ई का विपरीत क्रम क्या हो जाएगा दोस्तों भी हो जाएगा, ए का विपरीत क्रम हम लोगों के सामने जेड हो जाएगा, आर का नहीं जानते हैं तो आर का क्या हो जाएगा हम लोगों के सामने आई हो जाएगा, और एच ई एस का क्या हो जाएगा दोस्तों एच हो जाएगा। तो देखिए इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा के, उसके बाद हम लोगों का क्या आना चाहिए दोस्तों भी जेड, तो के भी, उसके बाद जेड आई एच। ये देखिए ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का आंसर होगा। तो यहाँ पर कौन सा लॉजिक चला है विपरीत क्रम, तो विपरीत क्रम क्या होता है थोड़ा सा बेसिक बात, अगर इधर से ए लिए तो उधर क्या हो जाएगा दोस्तों जेड, ये होता है विपरीत क्रम। अगर इधर बी लिए तो उधर वाई, ये क्या हो जाएगा विपरीत क्रम। उसी प्रकार से सी का एक्स, डी का डब्ल्यू, इसी प्रकार से चलते रहेगा। तो थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए, ये होता है क्या विपरीत क्रम का लॉजिक। तो यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा दोस्तों सही हो जाएगा, के भी जेड आई एच, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने ब्लड रिलेशन का सवाल दिया है। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पर आजकल इस टाइप का कई बार देख रहे हैं अलग अलग सेट में आ रहा है कि ए प्लस बी का अर्थ क्या लिखा है दोस्तों, ए बी की माँ है, फिर लिखा है ए माइनस बी का अर्थ ए बी की क्या है बहन है, फिर यहाँ गुना का अर्थ दिया गया, तो इस प्रकार से दिया गया। अब चलिए यहाँ पर कर देते हैं। तो उसने क्या लिखा है प्लस का अर्थ देखिए यहाँ पर दिया गया, उसने क्या लिखा है कि ए प्लस बी का ए जो है वो बी की माँ है। तो उसी प्रकार से पी जो हो जाएगा दोस्तों, तो इस जगह पर बना लेते हैं, पी जो हो जाएगा ई क्यू की क्या हो जाएगा दोस्तों माँ हो जाएगा। तो ठीक है, क्यू की क्या हो गया दोस्तों माँ, और महिला जेंडर रहेगा तो उसके लिए माइनस, पुरुष जेंडर रहेगा तो प्लस कर देंगे। उसके बाद देखिए प्लस का अर्थ ले लिया, अब गुना का अर्थ यहाँ पर दिया, जैसे जैसे दिया वैसे वैसे करते हैं। ए जो है वो बी का पति है, तो उसी प्रकार से क्यू जो हो जाएगा दोस्तों ये आर का क्या हो जाएगा, यानी क्यू जो है ये आर का क्या है दोस्तों पति है, तो पति है और पत्नी रहेगा तो इस प्रकार से लगा देना। उसने क्या कहा है, कहाँ गया गुना कर, ए जो है वो बी का पति, किधर से दे रहा है बी का पति, तो उसी प्रकार से यहाँ पर जो करेंगे क्यू जो हो जाएगा वो आर का क्या हो जाएगा दोस्तों, पति हो जाएगा। तो पुरुष जेंडर ई हो गया, ई हो गया क्या, महिला जेंडर, यानी पति पत्नी। उसके बाद ये माइनस का अर्थ यहाँ पर दिया है ए माइनस बी का अर्थ ए जो है वो बी की बहन है, तो उसी प्रकार से आर जो हो जाएगा दोस्तों ये एस की क्या हो जाएगी, बहन हो जाएगी। तो एस का बहन कर दिए तो कर दिए। उसके बाद भाग का अर्थ ए को छूट रहा है तो इसको ले लेते हैं, ए भाग का अर्थ क्या लिखा है, ए जो है वो बी की पुत्री है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर एस जो हो जाएगा, देखिए क्या लिखा ऐसे, ए जो है वो बी की पुत्री है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर जैसे भाग का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों, एस जो हो जाएगा वो टी की पुत्री, यानी एस जो है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, टी की पुत्री हो जाएगा। तो ठीक है, टी की क्या कर दिया हम लोगों का, पुत्री कर दिया। अब देखिए उसने रिलेशन क्या दिया है कि क्यू का, उसने क्या पूछा है दोस्तों, क्यू जो है हम लोगों का टी से, यानी टी से क्या संबंध है, तो क्यू जो है टी का कौन हो जाएगा, यानी कि इसकी बेटी की क्या हो जाएगा दोस्तों, पति हो जाएगा, यानी पुत्री का पति। देखिए ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। थोड़ा सा आप समझने का प्रयास कीजिए, इस प्रश्न का आंसर आपका कौन सा सही हो जाएगा दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां पर तो लिखा है कि क्या हम लोगों के सामने, तो पुत्र का पति हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न, पुत्री का क्या हो जाएगा, पति हो जाएगा। टी और एस में, क्योंकि एस हो गया आर हो गया, ये दोनों बेटी हो गया, तो आर का ई कौन है दोस्तों, क्यू पति है, तो यानी कि पुत्री की क्या हो जाएगा, पति होगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने, कहा जा रहा है कि दिए गए तो समीकरण को सही बनाने के लिए किन्हीं दो चिन्हों को परस्पर हम लोगों को परिवर्तित करना होगा। तो चलिए देख लीजिए किस टाइप के क्वेश्चन आए तो कैसे करेंगे। हमेशा आप याद रखेंगे दोस्तों, कभी भी इस टाइप का प्लस माइनस वाला आए तो हमेशा कहाँ से चेक करेंगे, पीछे से, यानी डी से उठाएंगे, फिर सी को, फिर बी को, फिर ए को, हमेशा क्या करेंगे दोस्तों, पीछे से ही चेक करेंगे। तो चलिए कर देते हैं। जैसे यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, उसने क्या लिखा है, भाग का अर्थ, देखिए डी वाला ऑप्शन लेंगे तो भाग का अर्थ क्या लिखा है, गुना। तो चलिए कर देते हैं, यानी जहां कहीं हम लोगों के सामने भाग दिखेगा उसके जगह पर आपको क्या कर देना है, गुना कर देना, और गुना के जगह क्या करना है, भाग कर देना है। तो चलिए दोस्तों इक्वेशन को चेंज कर दें, 81 और गुना के जगह उसने कहा है भाग लेने के लिए, तो भाग ले लेते हैं। फिर हम लोगों का प्लस का प्लस 15, फिर भाग के जगह पर क्या हो जाएगा दोस्तों, गुना हो जाएगा, और माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर 4। उसने वही कहा है ना, भाग के जगह गुना और गुना के जगह भाग, और इतना करने के बाद इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद 50 आना चाहिए। तो देखिए 81 में 9 से भागा देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 9 हो जाएगा, अब प्लस का प्लस यहाँ पर 15 गुना 3 करेंगे तो क्या हो जाएगा, 45 हो जाएगा, अब माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, 4, और इस साइड में आपका 50 आना चाहिए। तो चलिए एक स्टेप और करते हैं, तो 45 और 9 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 54 हो जाएगा। 54 में जैसे ही हम लोगों का 4 घट जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा दोस्तों, 50 आ जाएगा। तो देखिए आ गया हम लोगों का, तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर डी ही क्या होगा दोस्तों, सही होगा। हमेशा आपको क्या करना है, इस टाइप के क्वेश्चन पीछे से ही चेक करना है। उसके बाद अगर ये नहीं आता तो फिर सी चेक करते, नहीं आता तो बी करते, तो ऐसे आपको चलना है। तो इस प्रश्न का आंसर डी वाला क्या होगा, सही होगा।
देखिए अगला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट कहा जा रहा है कि दिए गए समूह में भिन्न की पहचान करें। भिन्न का मतलब 4 में से 3 समान है दोस्तों, एक अलग है, इनमें से कौन सा एक अलग है वही बात आपको बताना है। तो चलिए देख लीजिए, ये देखिए जैसे यहाँ पर दिया गया है, यानी कि एक तरीके से क्या कर लीजिए दोस्तों, इन सभी का अंतर कर लीजिए, आपको क्या आ जाएगा समझ में आ जाएगा कि क्या लॉजिक यहाँ पर चल रहा है। जैसे यहाँ पर लिखा 48, इस जगह पर कर देते हैं ना, इसी जगह करेंगे 48, उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों 56 हो जाएगा। तो इसमें बड़ी संख्या में से यानी ये वाला संख्या में इसको क्या कर लीजिए घटा लीजिए, तो हो जाएगा 3, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा 3 8, उसके बाद 4, उसके बाद क्या लिखा है दोस्तों 6। तो इसको जैसे ही आप अंतर कर दीजिए यानी घटा दीजिएगा तो 6 में 6 इधर 0 हो जाएगा, 5 में 4 जाएगा 1, इधर हम लोगों का 0, इधर क्या हो जाएगा दोस्तों 10 और 10, यानी कि हम लोगों का 10 110 क्या क्या इसमें घटाया बड़ी वाला संख्या। उसी प्रकार से इसमें क्या कर दीजिए दोस्तों चल दीजिए, तो यहाँ पर जैसे हम लोग इस जगह पर कर देते हैं 5, उसके बाद हो जाएगा 3, तो 5 उसके बाद 3 उसके बाद 4 और क्या हो जाएगा दोस्तों 8। तो इसमें आपको घटा देना है, यानी 4 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 8 हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे घटाएंगे तो 0 इधर हो जाएगा 2 और इधर 0, इधर क्या हो जाएगा दोस्तों 5 में से 4 जाएगा तो 1। यहाँ पर क्या जोड़ा इसमें यानी घटाया जो है तो 10 100 क्या हो जा रहा है दोस्तों 20 हो जा रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए इसमें घटाएंगे ना तो 2 में 2 0 हो जाएगा, इधर बड़ी वाले संख्या में क्या कर दीजिए दोस्तों घटा दीजिए, तो 10 में 9 जाएगा तो इधर हो जाएगा हम लोगों का 1 हो जाएगा, और फिर इधर 8 8 क्या हो जाएगा दोस्तों 0। तो बिल्कुल आपको यहाँ भी समझ में आएगा कि इसमें भी उसने क्या किया है दोस्तों, यहाँ पर जिस प्रकार से इसमें भी आपका जो है ना 10, उसके बाद 10 का क्या किया है यानी कि कमी हुआ है। देखिए आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें भी 10 10 का यानी कि 10 110 का क्या क्या है कमी। उसी प्रकार से इसमें भी जाएंगे दोस्तों तो यहाँ भी आपका वही कहानी होगा, यानी 10 उसके बाद क्या हो जाएगा यानी 10 100 क्या क्या दोस्तों हम लोगों का 10 का यानी कि उसने क्या किया है कमी किया बड़ी वाला संख्या में। तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखा जाए उसने क्या किया है दोस्तों 10 100 हम लोगों का ये देखिए ये जो कर रहे हैं 1020 घटा दिया, बाकी सभी में क्या कर रहा है 1010 1010 यानी कमी आ रहा है, यानी सब में क्या क्या है घटा दिया है। बड़ी वाली संख्या में छोटी संख्या को घटा दीजिएगा तो अंतर कितना का है इसमें 1010 का अंतर है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जा रहा है 1020 का अंतर आ जा रहा है। तो इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों 10वां नंबर क्वेश्चन हम लोगों के सामने कहा जा रहा है कि प्रश्न चिन्ह पर कौन सी आकृति आएगी। तो यहाँ पर ये जो फिगर दिया गया है यानी क्वेश्चन मार्क का, तो उस जगह पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो चलिए दोस्तों ये देखिए पहला का संबंध देख लीजिए कि आखिर कैसे दिया है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना तो एक तरीके से किस पर आधारित है दोस्तों, तो दर्पण प्रतिबिंब। लॉजिक देखिए दो तरीके से चला है, एक दर्पण प्रतिबिंब वाला भी है। तो यहाँ पर लॉजिक पहले बता देते हैं क्या हुआ है हम लोगों के सामने, दर्पण प्रतिबिंब।
क्या हो जाएगा दोस्तों, दर्पण प्रतिबिंब। तो इस तरीके से आप देखेंगे ना तो कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत तो जरूर समझ में आएगा कि क्या लॉजिक लगा रहा है। ये देखिए जैसे ही तीर का निशान जहां पर है इस प्रकार से क्या है तो इसको इसी जगह रखा है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर जैसे तीर का निशान है दोस्तों, तीर का निशान यहाँ पर हो जाएगा, यानी ई साइड में क्या आ जाएगा तीर का निशान, क्योंकि जो जितना दूरी पर है उतने ही दूरी पर बनेगा। यानी दर्पण में जब इसको करेंगे ना तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इस साइड में आ जाएगा। तो ठीक है, ऐसा अगर सिर्फ इतना सही करेंगे तो पहला ऑप्शन में तो कहीं हम लोगों का एरो का निशान है ही नहीं तीर का। तो इसमें भी देख रहे हैं दोस्तों, तो इसमें क्या कर दिया, ऊपर से कर दिया, तो ये दोनों नहीं होगा। अब इन दोनों में कंडीशन क्या है, प्लस जहां पर देखिए इस प्लस भी दर्पण प्रतिबिंब का फॉलो कर रहा है, तो जितना दूर में है प्लस इस साइड में है तो यहाँ पर बन रहा है, तो उसी प्रकार से प्लस यहाँ पर है तो प्लस कहाँ पर बनेगा दोस्तों, हम लोगों का दर्पण में इस जगह पर प्लस बनेगा, इस जगह पर। उसके बाद अब देखिए ये गोला जैसे ऊपर में था तो उसको नीचे किया, तो इसी प्रकार से ये गोला जैसे है दोस्तों तो हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखा जाए तो गोला हम लोगों का किस जगह पर आ जाएगा दोस्तों, तो इस जगह पर आ जाएगा। तो देखिए ऐसा किस ऑप्शन में है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर देखिए कौन सा ऑप्शन हम लोगों का उचित ढंग से सही होना चाहिए कि जैसे प्लस है तो वहां पर प्लस तो हम लोगों का उतना दूरी पर कर दिया, तो इसमें भी हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले अच्छा गोल आकृति दिया है, यानी प्लस जो जितना दूरी पर है तो प्लस हम लोगों का अच्छा पहले यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, जैसे गोल आकृति आएगा तो गोल हम लोगों का गोल, उसके बाद क्या होगा दोस्तों प्लस आएगा। तो देखा जाए यहाँ पर अच्छा हाँ ये दोनों में तो समझ में आ, अच्छा ये तो होबे नहीं करेगा हम लोगों का। ये देखिए इसमें तीर का निशान किधर से होना चाहिए दोस्तों, नीचे, इसमें ऊपर से क्या है ये तो पहले ही छांट दीजिए, ये तो होबे नहीं, क्या कंफ्यूजन करने वाला बात। तो यहाँ पर अच्छा जीरो को क्या करना होगा दोस्तों, पहले यहाँ पर देखिए गोला का निशान पहले आ जाएगा, ये वाला तो हम लोगों का होबे नहीं करेगा। देखिए ना तीर का निशान अगर जिस तरह से दिया गया है ऊपर है तो यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर हम लोगों के सामने ऊपर दिया गया, ये देखिए एरो का निशान अगर ऊपर है तो इसमें भी ऊपर, अगर इसमें नीचे है तो इसमें भी क्या आएगा दोस्तों, नीचे आएगा। तो नीचे वाला तो कौन सा ऑप्शन है, ये भी ऊपर कर दिया है तो इसको लेबे नहीं करेंगे, तो हम लोगों का हो जाएगा यानी इस जगह पर जीरो हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। लॉजिक को समझिए कि जो जिस तरीके से फिगर दिया गया कंप्लीट फिगर बनाएंगे तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने, यहाँ पर कहा जा रहा है कि ओम का संबंध क्या लिखा है, विद्युत प्रतिरोध, तो उसी प्रकार से न्यूटन का संबंध क्या होगा। तो एक तरीके से क्या दिया गया है यहाँ पर एसआई मात्रक है, तो कौन सा एसआई मात्रक दिया है, तो ये देखिए लॉजिक, यानी कि जिस प्रकार से ओम का संबंध क्या लिखा है, विद्युत प्रतिरोध दिया गया है, यानी कि आप जानते हैं कि विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है दोस्तों, ओम होता है, यानी विद्युत प्रतिरोध का मात्रक ओम। तो उसी प्रकार से न्यूटन किसका हो जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर बल का हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर क्या आएगा दोस्तों, बल आएगा, यानी बल का ही हम लोगों का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है।
तो इस जगह पर क्या लिख देंगे, बल लिख देंगे। तो बल किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा। यानी देख लीजिए कि ओम का संबंध दिया है विद्युत प्रतिरोध, यानी कि विद्युत प्रतिरोध का ऐसा मात्रक ओम होता है। जस्ट उल्टा लिखा है, यानी ओम किसका प्रतिरोध होगा, तो विद्युत ई, ओम किसका ऐसा मात्रक होगा, तो विद्युत प्रतिरोध। उसी प्रकार से न्यूटन किसका ऐसा मात्रक होगा दोस्तों, तो बल का। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखा जाए दोस्तों 12 नंबर क्वेश्चन। तो देखिए जैसे 12 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया दोस्तों, बड़ा इंपॉर्टेंट, ये कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है। ये देखिए कहा जा रहा है कि यदि किसी कूट भाषा में, जैसे इसका संबंध इस प्रकार से लिखा है, यानी कि वोमेन का दिया है दोस्तों, तो उसी प्रकार से ड्रीम का पूछा जा रहा है। तो चलिए देख लीजिए, अभी कोडिंग डिकोडिंग का सवाल बताया, लेकिन अलग अलग टाइप के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो जैसे यहाँ पर लिखा है डब्ल्यू ओ, उसके बाद लिखा है एम, फिर हम लोगों का ए और क्या है दोस्तों, एन है। तो इसका संबंध उसने क्या लिखा है, पी लिखा है, फिर एक्स लिखा है, फिर डबल ओ, उसके बाद क्या दिया है दोस्तों, बी दिया है। तो उसी प्रकार से इसका पूछा गया यानी ड्रीम का, तो इस जगह पर कर देते हैं डी, उसके बाद आर ई, उसके बाद ए और क्या है दोस्तों, एम दिया है। तो देखिएगा लॉजिक देखिएगा कि उसने किस तरीके से प्रश्न का आंसर किया है। यहाँ पर ओ से यदि पी पे जाएंगे, यानी इधर से, फिर इसको इधर से किया है, एन को यदि इधर से लिया है, फिर इसको और ये वाला को क्या किया दोस्तों, इस प्रकार से। तो वही काम आपको इसको इधर से करना है, फिर इसको इधर से, इसको ये वाला को यहाँ पर ही रखना है, एम को इस साइड चला जाएगा, और फिर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए यहाँ पर हो जाएगा। अब यही देखिए कि इसमें कितना कितना का वृद्धि क्या है या कमी क्या है। तो ओ से पी पे जाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, +1 किया है। यहाँ पर देखा जाए तो प्लस क्या हो जाएगा दोस्तों, 1 हो जाएगा। इधर थोड़ा, हाँ, उसके बाद W के बाद X होता है, तो इसमें भी क्या किया है दोस्तों, +1 कर दिया है। तो ठीक है, यहाँ तक तो समझ में आया। फिर M से यदि O पे जाएंगे तो यहाँ पर प्लस क्या क्या है दोस्तों, उसने 2 कर दिया है। अच्छा, W के बाद देखिए O के बाद P आ रहा है, W के बाद क्या हो जा रहा है दोस्तों, तो देखिए W के बाद X यहाँ पर 2, उसी प्रकार से A के बाद B हो जा रहा है तो प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। उसी प्रकार से N के बाद O हो जा रहा है तो इसमें भी हम लोगों के सामने क्या कर रहा है दोस्तों, +1 कर रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है दोस्तों, +1 कर देना है। इस सब में क्या किया उसने, +1 किया। तो इसी प्रकार से इसमें कर देते हैं, आर के बाद देखा जाए तो हम लोगों का +1 करेंगे तो यहाँ पर एस हो जाएगा, और डी के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, ई हो जाएगा। यानी सब में क्या क्या है, इसमें भी +1 और इसमें भी हम लोगों के सामने क्या हो जा रहा है दोस्तों, +1, और इसमें सिर्फ ओ किया, ई दो लेटर किया, तो इसमें हो जाएगा जी हो जाएगा। एम के बाद यहाँ पर एन हो जाएगा और ए के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, बी हो जाएगा। यहाँ भी +1 कर देना और इसमें भी आपको क्या करना है दोस्तों, +1 कर देना। तो चलिए देखिए कहाँ मिल रहा है, एस उसके बाद क्या आना चाहिए, ई आना चाहिए, तो एस ई उसके बाद जी एन बी। ये देखिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा। देखिए ना, एस ई उसके बाद हम लोगों के सामने जी एन बी, तो ये सब फुलफिल कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी ही क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा।
देखिए अगला क्वेश्चन दिया है दोस्तों हम लोगों के सामने 13 नंबर क्वेश्चन। तो ये देखिए यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित आकृति में पंचभुज जो है नेपाली को, तो जैसे लिखा है उसको लिख देते हैं, ये हो जाएगा हम लोगों का नेपाली के लिए। ये क्या दिया हम लोगों का नेपाली। उसके बाद वृत्त जो है Hindi को दर्शा रहा है, तो ये वृत्त है तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों हम लोगों के सामने Hindi हो जाएगा। तो ठीक है, वृत्त हम लोगों के सामने Hindi को दर्शा रहा है। उसके बाद आयत जो है अंग्रेजी को दर्शा रहा है, तो ये वाला आयत है दोस्तों। यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसको हम लोग क्या ले लेंगे, आयत ले लेंगे। तो ये कहा है कि आयत जो है अंग्रेजी को, तो यहाँ पर लिख देते हैं आयत क्या है दोस्तों, अंग्रेजी है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों का वर्ग जो है फारसी को, यानी ये वाला हिस्सा किसको दर्शा रहा है दोस्तों, फारसी को। वर्ग जो दर्शा रहा है हम लोगों का फारसी को दर्शा रहा है। तो यहाँ पर लिख देते हैं, इस जगह पर ही हम लोग लिख देते हैं फारसी। यहाँ पर क्या लिख देंगे दोस्तों, फारसी कर देंगे। हाँ तो चलिए हो गया, इस जगह पर हम लोगों का ये क्या हो गया, फारसी हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया हम लोगों के सामने कि कौन सी अंग्रेजी, तो अंग्रेजी होना चाहिए, उसके बाद फारसी, यानी कि क्या लिखा है दोस्तों कि कौन सी संज्ञा अंग्रेजी और फारसी असंबंध को दर्शाता है जो Hindi में भी है। तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर नेपाली से तो कोई मतलब नहीं रहा, हम लोगों का क्या होना चाहिए दोस्तों, अंग्रेजी होना चाहिए, उसके बाद फारसी होना चाहिए और क्या होना चाहिए दोस्तों, Hindi होना चाहिए। तो तीनों में अगर आप कॉमन देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, 13 इस प्रश्न का आंसर होगा। फिगर वाले को समझ जाइए, इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उसने वही कहा है, देखिए नेपाली के बारे में कोई जिक्र नहीं है तो नेपाली से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, हम लोगों को Hindi, फारसी और अंग्रेजी, तो तीनों में कॉमन क्या हो जाएगा हम लोगों का, 13 हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन दिया दोस्तों 14 नंबर क्वेश्चन, कहा जा रहा है वक्तव्य और अनुमान, यानी एक प्रकार से कथन, वक्तव्य यानी कहने वाला और अनुमान दिया है। कह रहा है कि हम लोगों का क्या लिखा है दोस्तों, तुमकुर, यहाँ पर क्या लिखा है कि तुमकुर ने कह रहा है मंगलूर तक एक हम लोगों का टिकट की उपलब्धता की क्या क्या दोस्तों जांच करें। तो ये बात उसने लिखा है वक्तव्य यानी एक प्रकार से कथन में। अब लिखा है कि जांचकर्ता को परिवहन के माध्यम की जानकारी प्राप्त है, तो ये अनुमान निकाला जा सकता है क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि तुमकुर ने मंगलूर तक की एक टिकट की क्या क्या दोस्तों उपलब्धता की जांच करें, ये बात कर रहा है कि आपको जांच करना है, तो इसका अर्थ अनुमान ये लगा सकते हैं कि जांचकर्ता को परिवहन के माध्यम की जानकारी क्या होगा दोस्तों, प्राप्त होगा, तो ये बात सही है। उसके बाद कह रहा है कि जांचकर्ता यात्रा कर रहे व्यक्ति से भली हम लोगों का भली भांति परिचित है, तो ये हम लोग नहीं कह सकते हैं, ये परिचित है कि नहीं है ये बात हम लोग नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये कह सकते हैं क्योंकि वहां पर लिखा है कि जो टिकट उपलब्ध हो रहा है उसका जांच करें, तो इसका अर्थ है कि जांचकर्ता को परिवहन के माध्यम की जानकारी क्या है, प्राप्त है, ये अनुमान निकाला जा सकता है। तो केवल क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर एक निहित है, यहाँ पर दूसरा नहीं होगा, थोड़ा सा समझ लीजिए वरना ये वाला गलत हो जाएगा। यहाँ पर कह रहा है कि जांचकर्ता को यात्री कर रहे व्यक्ति, यात्री के बारे में तो वहां पर कहीं वक्तव्य में है ही नहीं, वहां कह रहा है कि जांच टिकट जो उपलब्ध हुआ उसके बारे में जांच करें, तो ये हम लोग एक नंबर निकाल सकते हैं, दूसरा नहीं निकाल सकते हैं।
अगला क्वेश्चन देखा जाए दोस्तों, वक्तव्य और अनुमान से ही आया। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि श्री एक्स कह रहा है कि श्री एक्स ने वाई से कहा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ क्योंकि मैं मानवता की सेवा करना चाहता हूँ। तो ठीक है, श्री एक्स जो है वाई से कह रहा है कि मैं क्या करूँगा, डॉक्टर बनना चाहता हूँ क्योंकि मैं मानवता की क्या करना चाहता हूँ, सेवा करना चाहता हूँ। अब अनुमान में दिया गया है कि श्री एक्स जो है वाई से झूठ बोल रहे हैं, तो ये भी बात सही हो सकता है। हम लोगों का क्या हो सकता है दोस्तों, ये बात हम लोगों का सही हो सकता है कि झूठ भी बोल रहा होगा कि हम डॉक्टर बनेंगे। फिर लिखा है कि श्री वाई जानते हैं कि एक्स झूठ बोल रहे हैं, तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर अगर देखा जाए तो या तो वो सही बोल रहा होगा या तो एक बार क्या हो सकता है दोस्तों, झूठ भी बोल रहा है। हम लोग ये कन्फर्म नहीं कर सकते हैं, इसीलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, या तो एक या तो दूसरे होगा। देखिए वो क्या लिखा है कि श्री एक्स ने वाई से कहा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ क्योंकि मैं मानवता की क्या करना चाहता हूँ, सेवा करना चाहता हूँ। तो अनुमान में दिया है क्या है, यहाँ पर देखिए निष्कर्ष नहीं है, क्या है अनुमान। तो अनुमान निकल सकता है कि नहीं, यही सोचना है कि एक्स वाई के साथ झूठ बोल रहा है, तो ये भी अनुमान एक तरीके से हो सकता है कि क्या बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। फिर दूसरा में क्या, वाई जानते हैं कि एक्स झूठ बोल रहा है, तो हम लोगों का यानी एक बार हो सकता है कि वो झूठ बोल भी रहा होगा या नहीं भी बोल रहा होगा। तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, या तो एक या तो दो सही है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार है, सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, बगल में घंटी का निशान दिख रहा होगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के निशान में ऑल वाला सेलेक्ट कर दीजिए ताकि जब भी video डालें तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, thank you. फिर आप लोगों से अगले पार्ट अगले video में मुलाकात होगी।